मकान का उद्रघाटन होता है ना या मकान का पाया रखाता है कोई नया प्लाट बन रहा है मकान बन रहा है और उसमें कोई नया पाया पहली बार कर कोई पाया रखा रहा है कोई बिम बन रहा है कालम बन रहा है उसमें नीचे पाया बरा रहा है तो उसमें जो ब्राह्मन होते ह आप जिन वास्तु सास्त्री से पूछेंगे, ब्राह्मन जन से पूछेंगे, कि हमारा मकान बन रहा है खड़ा पुद्रा, तो उसमें पहले क्या चीज रखें, तो वो पता देगा, इसमें आप नागनागीन का जोड़ा रख दीजिए, इसमें आप थोड़ा सा कलश में शक् पुरान के इंतरगत भी मिलेगा, कि यदि नूतन मकान के पाए में, एक नारियल के गोले में, गुड़ भरकर, शमी पत्र रखकर, उसको दवा दिया जाए, तो उस घर में कभी संपदा की कमी नहीं होती, और कलेश नहीं हो सकता, चाहे कितनी भी आहंकारी बहु क्यों मिलेश नहीं हो सकता, उस घर के अंदर जितने भाई रहे रहे हूं, जितने कुटमभी रहे हों, इसमें क्लेश का मतलब नहीं हो सकता, चलो। यात करिए। पुराने के समय में। पुराने समय में। न कितना प्रेम होता था भाईयों एन। बहनों में। भुँआओं तो बड़ा परिवार और युर सब रहता था। कुई जमीन महँगे। न जाह场 महँगे। दू कान का हिस्सा माग ना रखम माझे इतना प्रेम कहांसे आता था ठोपुरानी बात बात करो पहले के समय में इस सेमेंट के मगान मनते थे के अरे बोलते जाओ नहीं क्या होता था चूना मंँखवाया जाता था मिटनी मंगवायी जाती थी उसमें गुड मिलाया जाता था और उसमें थोड़ा सा उसको चिकना करने के लिए खोपरे का तेल डाला दे अब वास्तु रीती में तो हमने इस सब चीछ छोड़ दिया हमने यह सब जीच समापत कर दिया, कि ना तो हम उसमें गुड मिला रहे हैं, ना कोई वस्तू मिला रहे हैं, वस्तीर सिरिख सिमेंट खऱ्ज के लाएं, और लगा दिया गए, पर उसका भास्तू तत्व क्या है, उसका बास्तुवान जैसे कोई बहुत बिमार वेक्ती है बहुत बिमार है बहुत बिमार और उसको कोई ओशदी नहीं लग रही है उसको कोई ओशदी कामी नहीं कर रही है तो आप जब उसको भोजन करा है पानी पिलाए आप उसको कुछ भी खिलाए चाहे जूस पिला रहे हो, भोजन करा रहे हो, चाहे सूप पिला रहे हो, उसका मुक यदि आप पूर्व में रखकर खिलाएंगे, तो 15 दिन के अंदर वो अपने हाथों से भोजन करना चालू कर देगा, 15 से 16 दिन नहीं होगा, पर यदि आप उसको उत्तर का मुक रखकर, अगर भोजन कराएंगे, दक्षण का मुख रखकर भोजन कराएंगे, तो इसको ओशद ही लगने में बहुत समय लगता है महारच, इसको पंदरा दिन बहुत हो गए, बहुत, जिससे दक्षण की और मुख करकर भोजन करने वाले व्यक्ति का उदर, पेट, वो कहते हैं रोग जाते पेट के रोग भोट सारे हैं महारच, बहुत रोग है महारच, पेट से जड़ा हुआ कब ज़कावी रेवे, गैस रेवे, और ना जानने जानते कितने बिमारिया उसके अंतरगत हो जाती है, तो ये सारे रोग का इसवते हैं, धक्षण में बेटकर अगर आप मुख क ग्रण कर रहे हो तो आपको वो दुख तो ग्रण करना ही पड़ेगा वो दुख तो आपको जहलना ही पड़ेगा तो भगवान शिव की कथा कर रही है इसकंद पुरान वर्णन कर रही है महाराज सुन्दर अगनी पुरान और बामन पुरान कर रही है एक गोले में गुड शमी पत्र रखकर जो दवाया जाता है उससे जीव को इसलिए आज भी हमारे नियम है जब आप लोग नहीं दवा पाते हैं तो जब बास्तु पूजन कराने पंडी जी आते हैं तो एक चांडी के एक तामबे के लोटे में नागनागे तो उसमें सक्कर भरते हैं सक्कर भरके उसको दब गाते हैं कि बहले तुमने गुड नहीं रखा तो सक्कर दबादो पर उसको गोले में रखना चाहिए तुमने पहले हिए तो तामबे के कलस है नियम वही है पर उसको चेंज कर दिया गय sabá अवस्था समय अवस्था में कर दिया कि उसमें तामवे का कलस रखो चांदी का नागनागिन रखो उसक्कर भरो फिर दबा और नियम वो है कि नारियल का गोटा हो गुड़ भरा हो उसमें भले तुम नागनागिन रखो कुछ भी रखो पर समी पत्र अगर रख दिया तो नागनागिन की वी जरुवत नहीं है समी पत्र रख दिया तो वास्तु की मूर्ती रखने की वी जरुवत नहीं है समी पत्र में 33 कवटी देवता एक एक पत्ती के रूप में उस शमी पत्र के भीतर विराजमान रहते हैं जिसको हम विराजमान कर रहे होते हैं सुक्ष सम्रद्धी द्वैभाव आनन्द दे बेल पत्री के पेड़ के नीचे हल्दी का शिवलिंग का निर्मान करो हल्दी पिसी हुई हल्दी का शिवलिंग का निर्मान करो उसका पूजन करकर घी का दिया लगा कर भगवान संकर की वही हल्दी का शिवलिंग का तिलक अपने हिर्दय पर अपने हिर्दय पर चाहे पुरुशो चाहे स्त्री हो अपने हिर्दय पर कंठ के पास उस तिलक को लगाएं और बाबा का विश सरजन उसी बेल पत्री की पेड़ के नीचे जल डाल कर दे माराज यश मिलना प्रारम हो जाता केवल यश के लिए ही नहीं होता इसका एक्रमोर है मान लो आप किसी मिटिंग में बेटे हो किसी अच्छी जगा पर बेटे हो किसी कंपनी के इंटर्विव में बेटे हुए हो कोई कंपनी आपके कॉलेज में आई है और आप उसमें सिलेक्ट नहीं हो रहे है तो उसके लिए ये कारे उन है उसके लिए और ये कहां पर भी काम आता है माहराज मान लो आप किसी कारे के लिए जा रहे हो और वो कारे बहुत जरूरी है कि इस वेक्ति से मुझे ये पैसे निकलवाना है इस वेक्ति से मुझे ये काम निकलवाना है और वो वेक्ति बहुत दिन से हाथ में आई नहीं रहा तो उसके लिए भी ये कारे किया दो अर्थात कीर्ती, शुद्ध हो, पवित्र हो और यश्की प्राप्ति अब इस तरी कहे कि हम संकर के अराधना कर सकते हैं? हाँ? इस तरी कहे हम शिव को इस परश कर सकते हैं? हाँ? क्यों नहीं? क्या हम हनमान चाल इसा पढ़ सकते हैं? क्यों नहीं? सुन्दरगान पर परते हैं, क्यों नहीं? हनमान और शिव एक ही सुरूप है और, वह सुरूप का इसपर्ष होना कोई गल्ध नहीं क्यों आँ, कई लोग कहते हैं अमनमान जी के मंदर में दिया लगाएं कि ना लगाएं क्यों नहीं भगवान शंकर पर जो जल चड़ता है वो उत्तर दिशा की और क्यों जाना चाहिए ठीक है और पूजन करने वाले व्यक्ति को महाराज दक्षिन में बेटकर उत्तर की और मुख करकर शंकर का नुमोधन क्यों करना चाहिए ठी जहां बगवान का जल जा रहा है, महाराज उस और देखके हुए, अर्थात उत्तर की और मुख होकर हम भगवान के शंकर की अराधना करें। जैसे पूर्व अभी मुख होकर शिव की जो अराधना करी जाती है, वो एक स्रिष्टता का फल देते हैं। फल देगी, मना नहीं है। पस्षिम की और मुख करकर जो शंकर की अराधना करी जाती है, उसका फल मिलेगा, मना नहीं है। पर दक्षिन में बेटकर, उत्तर की और मुख करकर, जो हम संकर की अराधना करते हैं, उसका जो फल होता है, वो शिक्र प्राप्त होता है। पर ज्यादातर लोग कैसे करते हैं? आप लोगों ने भी तरावागा। बोलो जराजंगे। कहा बेटते हो? महराजी, उत्तर की औ उत्तर तो जलाधारी का मुक है ऐसे, एक सहज भाव है। ये शिवलिंग है ये जलाधारी, ये उत्तर की और है। तो तुम लोग कहा बेटोगे, ये इहाँ जा रही है, ये शिवलिंग है तो तुम इसके सामने बेटोगे। कि जल यहां से जा रहा है तुम उसके सामने बेटे हो पर बेटना कहा चाहिए जहां शिवलिंगे यहां से जल बहरा है तो यहां बेटे खिर बाद में लोग करते हैं मारजी हम तो संकर जी के खोब पोजन करते हम तो खोब अनुष्थान करा पर फल कम क्यों मिला उसका कारण है उर्भा भीबु खोकर करोगे मिलेगा पर थोड़ा समय लगेगा पर शिव अराधना में जब दक्षिन में बेटकर उत्तर का मुक करक जहां शिव का जल जाता है बस यहां बेटकर अगर आप शंकर की अराधना कर रहे हो तो वह कामना पूरी होने में देर नहीं लगती कारण जल्दी ही पूर्ण हो जाता है पर दुनिया के लोगों तो वही हिसाब से जाते हैं जैसे संकरी के मंदिल में जाओगे इदर पानी जाओ यहां से पूजन करो यहां पर उसमें शिव महा पुराण में इसकंद पुराण में कहा गया कि भगवान